दोस्तों, अगर आप भी youtube पर video upload करते हो लेकिन अगर आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आता है तो आखिर गलती क्या कर रहे हो आप लोग? दोस्तों, हो सकता है कि आप गलत प्रोसेस से अपना वीडियो अपलोड कर रहे हो। दोस्तों, पहले मैं भी ये गलती करता था, मैं अपने वीडियो जो अपलोड करता था तो यहाँ पर देखिए नए क्रिएटर क्या करता है कि YouTube application को ओपन करता है, प्लस आइकन पर क्लिक करता है, अपलोड वीडियो पर क्लिक करता है, बाकी यहाँ से अपने वीडियो को अपलोड कर देता है और उससे लगता है कि मेरा वीडियो अपलोड हो चुका है। वाईटी स्टूडियो में जाकर टाइटल वगैरह लगा लेता है, वो समझता है कि मेरा वीडियो अपलोड हो चुका है। लेकिन भाई ऐसे अपलोड करने से आपका काम नहीं होने वाला है। दोस्तों, गलत प्रोसेस से 99% क्रिएटर अपना वीडियो को अपलोड करता है, जिसके कारण उसका वीडियो वायरल नहीं होता है, यूट्यूब सर्च में नहीं जाता है। दोस्तों, मैं भी पहले गलत तरीके से अपलोड करता था, जिसके कारण देख सकते हो मेरे चैनल पर 2000 1800 इस प्रकार से व्यूज आता था। लेकिन अभी लाइव देख सकते हो सिर्फ 28 दिन के भीतर मेरे चैनल पर जो अभी व्यूज आ रहा है, आप यहां पर देख सकते हो 10,000, 12,000, 15,000, 16,000, 20,000 इस प्रकार से व्यूज आना स्टार्ट हो चुका है। तो आखिर क्यों? और सिर्फ व्यूज नहीं, अगर आपको दिखाऊं तो यहां पर लाइव देख सकते हो Subscriber भी पहले 150 200 बढ़ता था, लेकिन अभी के दिन में आप देख सकते हो डेली 500, 600, 1000 के आसपास में मेरा Subscriber बढ़ जाता है। क्यों? अर्निंग भी नहीं होता था, अर्निंग पहले एक डॉलर भी नहीं होता था, यहां पर देख सकते हो। लेकिन अभी अगर आपको दिखाऊं तो डेली पांच डॉलर छह डॉलर इस प्रकार से अर्निंग भी हो रहा है। आखिर दोस्तों यहां पर कैसे हुआ? क्योंकि दोस्तों पहले मैं भी अपने वीडियो को जो अपलोड करता था वो गलत तरीके से अपलोड करता था। मैं भी YouTube application में जाकर प्लस आइकन पर क्लिक करके यहां से अपलोड करता था, वाईटी स्टूडियो में जाकर टाइटल वगैरह लगाता था और बाकी वीडियो पब्लिक करता था। लेकिन मुझे पता चला फाइनली कि मैं जो वीडियो अपलोड कर रहा हूं बिल्कुल गलत प्रोसेस से अपलोड कर रहा हूं, जिसके कारण मेरा वीडियो चलता ही नहीं था, यूट्यूब सर्च में नहीं जाता था, ना वायरल होता था। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि youtube पर video upload karne ka sahi tarika क्या है, जिससे आपका वीडियो वायरल भी होगा और आपके वीडियोस पर व्यूज भी आएगा। और दोस्तों मैं एक चैनल नहीं, मेरा और एक चैनल है जिस पर 6 लाख Subscriber होने वाला है। तो मैं दो चैनल का एक्सपीरियंस है मेरे पास। आज मैं आपको राइट प्रोसेस बताऊंगा कि आपका चैनल पर कैसे वीडियो चलेगा, कैसे वायरल होगा। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि youtube पर video upload karne ka sahi tarika क्या होता है, तो चलिए आज मैं आपको बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो और इस प्रकार का और भी वीडियो देखना चाहते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आ चुका हूं मोबाइल स्क्रीन में। अब आपको चलिए लाइव अपना वीडियो अपलोड करके दिखाने वाला हूं कि मैं अपने वीडियो को कैसे अपलोड करता हूं और कैसे आपको अपने वीडियो को अपलोड करना है। अब दोस्तों देखिए, आपको एक सवाल आता होगा कि मैं अपने वीडियो को क्रोम ब्राउजर से अपलोड करूं या फिर यूट्यूब के एप्लीकेशन से। तो भाई एक चीज आपको बताता हूं कि आप अपने क्रोम ब्राउजर से अपलोड करोगे या फिर यूट्यूब एप्लीकेशन से, आपका वीडियो अपलोड कहां होगा? यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर ही। तो कहीं से अपलोड करो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन बस अपलोडिंग का प्रोसेस आपका सही होना चाहिए, आपका वीडियो 100% वायरल होगा। तो देखिए मैं कैसे अपलोड करता हूं अपना वीडियो पर्सनली, वो चीज आपको लाइव दिखाता हूं, अपलोड करके दिखाने वाला हूं। तो यहां पर देखिए, सबसे पहले मैं अपना यूट्यूब एप्लीकेशन से ही करता हूं, लेकिन प्रोसेस अलग होता है। यहां पर देखिए तो क्या करता हूं मैं, सबसे पहले अपना यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूं और यहां पर देखिए वीडियो आपको अपलोड करने के लिए आपको क्लिक करना है पहले प्लस आइकन पर।
यहाँ पर देखिए प्लस आइकन पर आप जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपको यहाँ पे मिलता है अपलोड ये वीडियो का ऑप्शन, ठीक है। तो अपलोड ये वीडियो पर आपको कर देना है क्लिक। अब मैं इस पर क्लिक कर दिया। अब देखिए यहाँ पर जैसे कि मैं अपना वीडियो को ले लेता हूँ, चलिए तो मैंने वीडियो सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए भाई यहाँ पर मैं करता हूँ नेक्स्ट पर क्लिक। नेक्स्ट का जो ऑप्शन मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए लोग पहला गलती क्या करता है, पहला गलती लोग यहीं पर करता है अपना टाइटल में। जो यहाँ पर अपना टाइटल फिल करता है तो टाइटल क्या करता है कि ऐसे भी कुछ लिखकर मतलब अपना टाइटल फिल कर देता है और वो वीडियो को अपलोड कर देता है। उसे लगता है कि मेरा वीडियो वायरल हो जाएगा। दोस्तों आपको पता है वीडियो अपलोड करते टाइम एक एक पॉइंट का आपको ध्यान देना है, एक एक पॉइंट का आपको ध्यान देना भाई, तब जाके आपका वीडियो चलेगा, आपके वीडियोस पर व्यू जाएगा। तो टाइटल आपको कैसे देना है, तो पहले मैं आपको चलिए टाइटल बनाना सिखाता हूं कि आपको टाइटल में देना क्या है, ठीक है। तो यहां पर देखिए मैं आपको पहले सिखाने के लिए क्या करता हूं, थोड़ा सा मैं बैक कर देता हूं इसको, ठीक है, और दोबारा आपको दिखाऊंगा। यहां पर देखिए टाइटल आपको जब भी बनाना है तो यहां पर क्या करना है कि आप अपना यूट्यूब एप्लीकेशन का यूज करना है। पहले आपको क्या करना है कि अपना लोगो पर क्लिक करना है और यहां पर देखिए जो मिलता है टर्न ऑन इनगोटी, अब इसको पहले ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने से क्या होगा कि आपके सामने ऑलरेडी सर्च किया हुआ कीवर्ड नहीं मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब आपको जाना है सर्च बॉक्स में और यहाँ पर आप जिस भी टाइटल पर आप वीडियो अपलोड करना चाहते हो, जैसे कि ये वीडियो मेरा है व्यूज कैसे बढ़ाएं, तो व्यूज कैसे बढ़ाएं, मान लीजिए उसको मैं अपलोड करने वाला हूं, तो उसका टाइटल आखिर क्या दूं जिससे मेरा वीडियो चले, मेरा वीडियो वायरल हो। तो यहाँ पर देखिए आपको सर्च करके देखना है। यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ V I E W S views, तो मैंने यहाँ पे टाइप किया सिर्फ भी, यहाँ पर देखिए व्यूज मैंने लिखा तो यहाँ पर मेरे पास आ गया व्यूज कैसे बढ़ाएं। अब दोस्तों मैं क्या करता हूं कि ये जो ऊपर का जो टॉप वाला दिख रहा है इसको आपको कॉपी कर लेना है, इसको आपको कॉपी करना है और इसको पहले अपने नोट्स में लिख लेना है भाई। देखिए यहाँ पर टाइटल आपको बनाना है सही से, अगर आप टाइटल बनाएंगे तो ही आपका वीडियो वायरल होगा। पहले देखो यहाँ पर आपको क्या करना है कि टाइटल यहाँ पर पेस्ट करना है अपने नोट्स में। अब उसके बाद स्पेस देकर अब आपको क्या करना है कि ये जो टाइटल है इसको आपको रिपीट करना अपने टाइटल में, यानी कि ये सारे शब्द को एक बार दो बार आपको अपने टाइटल में लाना है, जिससे क्या होगा पता है, आपका वीडियो यूट्यूब के एसईओ में जाकर फिट होगा और आपका वीडियो 100% वायरल होगा। यूट्यूब सर्च में जाएगा, यूट्यूब सर्च में वीडियो ज्यादा जाता है, कौन वीडियो पता है, जिसके टाइटल में दो बार शब्द रिपीट होता है। तो यहां पर देखिए आपको कैसे बनाना है टाइटल, वो चीज समझो। अब दोस्तों दोबारा आपको जाना है, जैसे कि मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दोबारा लाने के लिए मेरे टाइटल में दोबारा लाने के लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पर सर्च करूंगा फिर से इस प्रकार से लिखता हूँ वीडियो पर व्यूज कैसे बढ़ाएं। देखो यहाँ पर मेरे पास आ गया सबसे टॉप में, बस इस कीवर्ड को आपको कॉपी करना है और कॉपी करके आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है। अब इससे क्या होगा पता है, कोई भी YouTube पर सर्च करेगा व्यूज कैसे बढ़ाए ना, तो मेरा वीडियो वहां पर जाएगा, रैंक करेगा, ज्यादा से ज्यादा चांसेस होता है कि आपका वीडियो रैंक करेगा। बस ये हो गया आपका टाइटल सही। इस टाइटल को आपको कॉपी करना है। देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर दो बार रिपीट हो गया व्यूज कैसे बढ़ाएं, और यहाँ पर भी आ गया व्यूज कैसे बढ़ाएं। ये टाइटल आपका कंप्लीट हो गया। चलिए मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद दोबारा चलता हूँ यूट्यूब एप्लीकेशन में, ठीक है। तो दोबारा मैं आ चुका अपने youtube application में। अब देखिए यहाँ पर प्लस आइकन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं अपलोड वीडियो पर क्लिक करके बाकी अपने वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर अपना टाइटल को चलिए फिल कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने टाइटल लिख दिया और ऐसे टाइटल लिखने पर ही आपका चैनल पर वीडियो चलेगा भाई, ठीक है।
अब देखिए ये हुआ टाइटल का काम। अब यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन का काम है, डिस्क्रिप्शन में देखिए अभी आपको कुछ भरने की जरूरत नहीं है, ये आपको बाद में भरना है। कैसे भरना है सारा चीज बताऊंगा। डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट काम करना है, तब जाके वीडियो चलेगा। यहाँ पर देखिए डिस्क्रिप्शन के टॉप में आपको एक बार अपना टाइटल को बस फिल करना है यहाँ पर, बाकी बाकी का काम आपको वाई टी स्टूडियो ऐप से जाकर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक बार आपको टॉप में अपना टाइटल को एक बार पेस्ट कर देना है, इससे यूट्यूब का एसईओ में जाकर फिट होता है आपका वीडियो। ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, बस आपको यहाँ पर देखिए जो मिलता है आपको विजुअलिटी, यहाँ पर जो आपको विजुअलिटी मिलता है यहाँ पर भी लोग गलती करते हैं। यहाँ पर हमेशा क्या करना है कि विजुअलिटी पर आपको देख सकते हैं आपको मिलता है पब्लिक का, कोई पब्लिक में अपलोड कर देता है तो कोई प्राइवेट में अपलोड कर देता है। आपको हमेशा अपने वीडियोस को अनलिस्टेड में अपलोड करना है और अनलिस्टेड में अपलोड करना है, बाकी पब्लिक कब करना है वो भी आपको बताऊंगा, वीडियो को लास्ट में बताऊंगा कि आपको कब पब्लिक करना है। पहले देखो यहाँ पर तो अनलिस्टेड पर मेरा सेलेक्ट है, बाकी यहाँ से बैक करता हूं। अब देखिए सेकंड ऑप्शन जो आपको मिलता है ऑडियंस का, यहां पर भी लोग गलती करते हैं। यहां पर देखिए ऑडियंस में क्या करना है, आपको हमेशा नो पर क्लिक करना है। अगर आपका वीडियो सब कोई देख सकता है, बच्चा बड़ा सब कोई देख सकता है, तो आपको नो पर क्लिक करना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखिए एक रेसिडेंट, यहाँ पर भी आपको नो पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अगर मान लीजिए आपका वीडियो बच्चों के लिए नहीं है तो आप यहाँ पर एस पर करना है, बाकी आपको सारा चीज नो पर रखना है। अब ये हो गया, आपको यहाँ से बैक करना है, आपका यहाँ का काम जो था वो कंप्लीट हो चुका है। बाकी का काम आपको कैसे करना है लाइव दिखाऊंगा आपको। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है कि अपलोड पर कर देना है क्लिक। चलिए मैं कर देता हूं अपलोड पर क्लिक। अब आपने अपलोड पर क्लिक कर दिया, आपका वीडियो देखो अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। मेरा वीडियो यहाँ पे अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है, देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है। जैसे आपका वीडियो अपलोड हो रहा है उसे अपलोड होने दो। अब आपको दोबारा क्या करना है कि अपने मोबाइल के वाई टी स्टूडियो ऐप को करना है ओपन। यहाँ पर देखिए वाई टी स्टूडियो ऐप मैंने ओपन किया हूं, तो उसके बाद देख सकते हैं लाइव मेरा अर्निंग भी दिख रहा है यहाँ पर नवासी डॉलर जो कि इस मंथ का है, ठीक है। अब देखिए आपको अपने वीडियोस में यहां से आपको सेटिंग करना है, बहुत सारे सेटिंग करना है, जिसके बाद आपका वीडियो हंड्रेड परसेंट चलेगा। यहां पर देखिए, यहां पर आपको जाना कंटेंट पर क्लिक करना है इस पर, ठीक है, इस पर मैं क्लिक करता हूं। बाकी देखिए यहां पर मेरा वीडियो आ जाएगा। तो मेरा वीडियो देखते हैं टॉप में आ चुका है, व्यूज कैसे बढ़ाएं। अब इस वीडियो पर मुझे सेटिंग करना है वायरल सेटिंग, जिसके बाद मेरा वीडियो यूट्यूब सर्च में जाएगा। यहां पर देखिए आपको क्या करना है कि अपने वीडियोस पर करना है क्लिक। आपका वीडियो अपलोड हो रहा है उसे अपलोड होने दो, जब तक होता है होने दो। यहां पर देखिए तब तक आपको सेटिंग सारा कर लेना है। अगर अपलोड हो भी गया है फिर भी आपको सेटिंग करना है। यहां पर देखिए आपको पेंसिल आइकन पर करना है क्लिक। पेंसिल आइकन पर जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपका वीडियो यहाँ पर खुल जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो पहला काम करना है वो जो आप डिस्क्रिप्शन अधूरा छोड़े हो, डिस्क्रिप्शन को आपको पूरा भरना है भाई। आपको अपने डिस्क्रिप्शन में अगर अपना इंस्टाग्राम आईडी लिंक वगैरह कुछ देना है तो यहाँ पर आप दे सकते हो, सारा चीज दे सकते हो। चलिए मैं आपको दिखाता हूं, मेरा इंस्टाग्राम का सारा लिंक वगैरह मैं ऑलरेडी लिख कर रखता हूं यहाँ पर देखिए नोट्स में, ठीक है। मैं चलिए चलता हूं यहाँ पर देखो मेरे नोट्स में, ठीक है। यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ फटाक से और कॉपी करके मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ। तो देख सकते हैं इस प्रकार से मैंने पहले लिख कर रखता हूँ, अपने सारे वीडियोस में यूज करता हूँ। तो ये डिस्क्रिप्शन मेरा ऐड हो चुका है, लेकिन डिस्क्रिप्शन आपका कंप्लीट नहीं हुआ भाई। डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे उससे रिलेटेड कुछ कीवर्ड भी आपको डालना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको जो योर क्यूरीज मैंने देकर रखा हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, ठीक है, इस प्रकार से आपको योर क्यूरीज कहीं भी अपने डिस्क्रिप्शन में दे देना है।
इसे लिखने के बाद आपको क्या करना है कि आपको जाना है यूट्यूब के एप्लीकेशन में, और YouTube application में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए जो मिलता है आपको टर्न ऑन इनगोटी, इस पर फिर से क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए आपको सर्च करना अपना टाइटल को, जो टाइटल पर वीडियो अपलोड करने वाले हो उसे सर्च करना है। यहाँ पर लिखता हूं मैं व्यूज कैसे बढ़ाएं। मैंने यहाँ पर टाइप किया व्यूज कैसे, सिर्फ के और ए दिया हूं, तो देखिए मेरे पास बहुत सारे यहाँ पर कीवर्ड आ रहा है। तो इन सारे कीवर्ड को लोग सर्च करके वीडियो को देखते हैं। तो आपको क्या करना है, इन सारे सारे कीवर्ड को आपको अपने डिस्क्रिप्शन में लगाना है। लेकिन ये लगेगा कैसे, एक एक करके अगर लगाएंगे तो काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है। लेकिन इसका एक तरीका है जो कि एक क्लिक में सारे कीवर्ड को आप यहां से वहां लगा सकते हो। वो कैसे, तरीका आपको समझा देता हूं, हमेशा काम आएगा। यहां पर देखिए बस इसका स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट आपने ले लिया। अब देखिए स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको क्या करना है कि यहां पर देखिए आपको मिलता है एक ऑप्शन। यहां पर देखिए मैं अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड किया हूं, कॉपी टेक्स्ट ऑन स्क्रीन, इसे आपको डाउनलोड कर लेना, प्ले स्टोर पर मिल जाएगा आपको इजीली तरीके से, ठीक है। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, आप जाकर वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। अब दोस्तों देखिए इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद जैसे ओपन करेंगे तो आपको क्लिक करना है इस आइकन पर, इस पर क्लिक करना है। और यहां से देखिए मैंने बहुत सारा ऑलरेडी यहां पर जो कि निकाला हूं, यहां पर देखिए इसको निकाल लेना अपना स्क्रीनशॉट को, और यहां से एक क्लिक में सारे टेक्स्ट को यहां से कॉपी कर सकते हो। लाइव आपको दिखाता हूं, अभी तुरंत कॉपी हो जाएगा जस्ट आपके सामने। तो देखते हैं कॉपी हो चुका है, इसे कॉपी कर लेना है। और आपको इसको यूज कहां पर करना है, अपने डिस्क्रिप्शन में। यहां पर देखिए जो डिस्क्रिप्शन का your queries है यहां पर देना है। यहां पर देखिए दोस्तों, यहां पर देखिए मैंने अपना उन सारा कीवर्ड को यहां पर your queries के नीचे सारा चीज पेस्ट कर दिया हूं। इस प्रकार से कहीं भी अपने डिस्क्रिप्शन में आपको सारा कीवर्ड डाल देना है your queries लिखकर, ठीक है। अब उसके बाद ये हो गया, बाकी अपना कुछ हैशटैग डाल सकते हो अपने कीवर्ड से लेकर, कुछ हैशटैग डाल सकते हो, जैसे कि मेरा व्यूज से लेकर है तो यहाँ पर मैं हैश प्रेस करता हूँ और लिखता हूँ बी आई ई डब्ल्यू एस। यहाँ पर देखिए व्यूज कैसे बढ़ाएं, इस प्रकार से दे दिया मैंने एक हैशटैग। तो यहाँ पर आप तीन चार हैशटैग दे सकते हो अपने वीडियो से रिलेटेड, ठीक है। हैशटैग दे देना। उसके बाद दोस्तों ये आपका काम हो गया। अब देखिए आपका डिस्क्रिप्शन का काम हो गया कंप्लीट। अब नेक्स्ट प्रोसेस आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर स्क्रॉल करना है और यहाँ पर जो आपको मिलता है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो आपको मिल रहा है टैक्स का काम, टैक्स का काम इस पर आपको करना है क्लिक, जो मोर ऑप्शन मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहां से जो आपको टैक्स का ऑप्शन मिलता है तो यहां पर आपको सारा टैक्स नहीं भरना है। कैसे कैसे भरना है पहले वो चीज देखो, ठीक है। टैक्स भरने का तरीका बताऊंगा आपको, सही तरीका क्या होता है। यहां पर देखिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले यहां पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करना है। टैक्स भरने से पहले कैटेगरी सेलेक्ट करना है अपने, तब तो आपका वीडियो उसी टाइप के आदमी के पास पहुंचेगा। तो यहाँ पर देखिए मैं कैटेगरी सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट करके रखा हूँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अपना कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना है, जो भी आपका कैटेगरी है, ठीक है। अगर आपका कुकिंग है तो कुकिंग सेलेक्ट करना है, कॉमेडी है तो कॉमेडी सेलेक्ट करना है। तो ये आपका काम हो जाएगा कंप्लीट। अब इतना होने के बाद दोस्तों आप देखिए आपको डायरेक्टली क्या करना है, टैक्स वाला प्रोसेस को आपको पूरा करना है। तो टैक्स आपको डालना कैसे है, आपको टैक्स डालना कैसे, वो चीज़ आपको समझाता हूं। यहां पर देखिए टैक्स का जो पहला कीवर्ड होना चाहिए वो होना चाहिए आपका वीडियो का टाइटल।
जो आपका टाइटल है, एक बार अपने टाइटल में, एक बार अपने डिस्क्रिप्शन के टॉप में और एक बार टेक्स्ट के टॉप में, यहाँ पर आपका टाइटल होना ही चाहिए, तब आपका वीडियो कहीं ना कहीं यूट्यूब के एसईओ में जाकर फिट होगा। यहाँ पर देखिए आपको अपना यहाँ से टाइटल को कर लेना है कॉपी, आधा टाइटल को कॉपी करना है जो कि एक कीवर्ड को, और यहाँ पर बस अपना टेक्स्ट में जाना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। इसे कर दिए, इंटर प्रेस कर देना है, इंटर प्रेस कर देना है। बाकी दोस्तों दूसरा काम यहाँ पर देखिए वीडियोस पर व्यूज कैसे बढ़ाएं, इसको भी कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं चलिए इसको भी पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने पेस्ट कर दिया। अब देखिए यहाँ से आपका दो टेक्स्ट तो हो गया, लेकिन और भी टेक्स्ट मुझे कहाँ से मिलेगा? ऐसे अगर आप अपने मन से डालेंगे तो वीडियो फिर चलेगा नहीं, क्योंकि आपको पता कैसे चलेगा कि लोग क्या सर्च कर रहे हैं। यहाँ पर मैं आपको दो तरीका बताऊंगा। देखिए यहाँ पर आप चाहो तो यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन करके यहाँ पर टर्न ऑन इनगोटी मोड जो ओपन किए हो, इसी में आप सर्च कर सकते हो व्यूज कैसे बढ़ाएं। यहाँ पर जो आप लिखते हो, यहाँ पर लिखते हो B I E W S views कैसे बढ़ाए जो लिखते हो, तो यहाँ पर जितने सारे कीवर्ड डालता है तो इन्हीं सारे कीवर्ड को लोग सर्च करते हैं। आप चाहे तो एक एक करके सारा टेक्स्ट यहाँ पर वहां पर लगा सकते हो, टाइप कर सकते हो वहां पर, लेकिन इसमें आपको काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो दोस्तों अगर आप ऐसे अगर एक एक करके टेक्स्ट डालेंगे तो आपको काफी ज्यादा टाइम लग जाएगा। तो इसका एक शॉर्टकट तरीका क्या है, आसान तरीका मैं आपको चलिए दिखाता हूँ, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपको अपना यहाँ पर एक बार सेव कर लेना है। वाई टी स्टूडियो ऐप में आपको अपने वीडियोस को यहाँ से सेव कर लेना है। जितने भी सारा सेटिंग किए हो, टेक्स्ट थोड़ा लगाए हो, दो कीवर्ड, डिस्क्रिप्शन भरे हो, सारा आपको एक बार सेव कर लेना है ताकि ये डिलीट ना हो जाए फिर दोबारा, ठीक है। तो सेव आपका हो गया। अब देखिए सेव होने के बाद आपको दोबारा क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको अपने मोबाइल में एक एप्लीकेशन दोबारा यूज करना है, vidiq। इसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। और पर्सनली मैं इसका यूज करता हूँ। यहाँ पर देखिए आपको बस vidiq application को करना है ओपन। यहाँ पर देखिए यूट्यूब से सर्टिफाइड है ये एप्लीकेशन, यूट्यूब से सर्टिफाइड है, आपको यहाँ पर कोई घबराने का बात ही नहीं है। अब देखिए एप्लीकेशन जैसे ओपन करेंगे तो आपको बिल्कुल वाई टी स्टूडियो ऐप के जैसा आपका वीडियो यहाँ पर दिख जाएगा सबसे टॉप में। तो बस यहाँ से अपने वीडियोस को आपको करना है ओपन। जैसे अपने वीडियो ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए भाई आपका दो टेक्स्ट जो लगाए हो वहां पर वो यहाँ पर दिख जाएगा, वहां पर सेव करेंगे तो दिख जाएगा। अब देखिए ये एप्लीकेशन आपको बताता है कि आपका एसईओ स्कोर कितना हुआ है, एसईओ स्कोर आपको वीडियोस में कितना हुआ वो भी बताता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एसईओ स्कोर अभी बढ़ेगा, जैसे जैसे टेक्स्ट लगाऊंगा वैसे वैसे बढ़ेगा। और टेक्स्ट लगाने के लिए आपको यहाँ पे ज्यादा यहाँ पर देखिए दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर आपको रिकमेंड करेगा ये एप्लीकेशन। बस आपको प्लस आइकन पर क्लिक करते जाना है। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, इस पर, इस पर करता हूँ, इस पर करता हूँ, और यहाँ पर बस आपको सेव यहाँ पर जो मिलता है पब्लिक एंड सेव, इस पर आपको करना है क्लिक। आपने क्लिक किया, अब देखिए दोबारा फिर से मुझे तीन कीवर्ड देगा। यहाँ पर देखिए फिर से तीन कीवर्ड दिया, इन तीनों को फिर से ऐड करना है। आपका टेक्स्ट देखिए कितना आसानी से लगता है। यहाँ पर देखिए एसईओ स्कोर 42% हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर दोबारा मैं करता हूँ सेव पर क्लिक। यहाँ पर देखिए जैसे जैसे मैं टेक्स्ट डालूंगा वैसे वैसे मेरा एसईओ स्कोर भी बढ़ेगा। लाइव देखो तो मैंने क्लिक किया, अब देखिए यहाँ पर हो चुका है 44%। दोबारा फिर से तीनों को सिलेक्ट करना है इस प्रकार से और सिलेक्ट करके आपको सेव पर कर देना है क्लिक। तो इस प्रकार से दो बार तीन बार आप लगातार तीन तीन कीवर्ड को सिलेक्ट कर देना, आपका यहाँ पर टैक्स का प्रोसेस हो जाएगा पूरा कंप्लीट। देखिए मेरा यहाँ पर काफी ज्यादा टैक्स लग चुका है, तो आपका एसईओ स्कोर हो जाएगा यहाँ पर 44 हो जाएगा या फिर 46% हो जाएगा। जब आपका पूरा टैक्स यहाँ पर लग जाएगा, बस आपका टैक्स का काम हो गया कंप्लीट। जैसे कंप्लीट होता है, अब मैं चलिए चलता हूँ वाई टी स्टूडियो ऐप में। टैक्स देखना, आप यहाँ पर अपने निकाल के भी देख सकते हो, चेक करके देख सकते हो, मेरा टैक्स यहाँ पर लग चुका होगा। यहाँ पर देखिए मेरा सारा टैक्स लग गया है, चुटकियों में लग गया, आसान तरीका है। अब देखिए भाई आपको क्या करना है कि अपना थंबनेल को यहाँ से अटैच कर लेना है। यहाँ से थंबनेल को आपको ऐड कर लेना है। यहाँ पर देखिए कस्टम थंबनेल पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए मैं इसे इस थंबनेल को थोड़ा देर के लिए अटैच कर देता हूँ। तो मैंने डन कर दिया, मेरा थंबनेल लग गया है। थंबनेल लगाने के लिए आपको यहाँ पे पेंसिल का आइकन मिलता है, इसी पर क्लिक करना है तो लग, यहाँ से लगा पाओगे, ठीक है। अब देखिए जब आपका थंबनेल लग जाए, टैग टाइटल डिस्क्रिप्शन सारा चीज लग जाए, उसके बाद आपको यहाँ पर विजुअलिटी पर क्लिक करके दोबारा और यहाँ से अपने वीडियोस को पब्लिक कर सकते हो। आपका वीडियो पब्लिक हो जाएगा, लोगों के पास पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। और यही तरीका होता है सबसे बेस्ट यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करने का। दोस्तों अगर अभी तक अगर आप वीडियो देख लिए हो, अगर आप चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो, इस प्रकार आपको और भी वीडियोस मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं दूसरा वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।